हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल vishalgautam783 पर। आज है 23 अक्टूबर 2024 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 23 अक्टूबर 2024 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो कल की वीडियो में हमने जाना था हाल ही में भारत के इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश कौन बनेंगे। सही आंसर था इसका न्यायमूर्ति संजीव खन्ना। फेमिना मिस इंडिया 2024 का खिताब किसने जीता है? निकिता पोरवाल ने। हाल ही में हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? नायब सिंह सैनी ने। अक्टूबर 2024 में भारत का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र बन गया है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। विश्व एनेस्थीसिया दिवस 2024 कब मनाया गया है? 16 अक्टूबर को। माउंट शिशापंगमा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? अर्जुन वाजपेयी। मेरा हो चौंगवा फेस्टिवल 2024 कहाँ मनाया गया है? इम्फाल में। भारत की पहली स्वदेशी बुलेट ट्रेन कौन सी कंपनी बनाएगी? BEML। Madhya Pradesh के किस शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया जाएगा? ओरछा में। 2025 में कौन सा देश पहली बार खो खो विश्व कप की मेजबानी करेगा? भारत। तेईसवीं एससीओ बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? एस जयशंकर ने। अक्टूबर 2024 में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल की गई दूसरी भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? नीतू डेविड। आज के अपने प्रश्नों की ओर आते हैं। पहला क्वेश्चन है, नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शन बी न्यूजीलैंड ने। 20 अक्टूबर 2024 को न्यूजीलैंड ने दुबई के दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में दक्षिण अफ्रीका को 32 रनों से हराकर अपना पहला महिला टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब जीत लिया है। यह पहली बार है जब न्यूजीलैंड ने पुरुष या महिला विश्व कप का खिताब जीता है। यह tournament Dubai international cricket stadium और शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया है। यह टूर्नामेंट मूल रूप से बांग्लादेश में होना था, लेकिन सुरक्षा चिंताओं के कारण इसे यूएई में स्थानांतरित कर दिया गया था।
अब बात करें नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की। आयोजन स्थल इसका 3 से 20 अक्टूबर तक संयुक्त अरब अमीरात में। संस्करण इसका नौवां था। विजेता इसमें रही न्यूजीलैंड और इसका यह पहला खिताब है। उपविजेता रही इसमें दक्षिण Africa. Player of the series और प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब मिला अमेलिया केर को, जो कि न्यूजीलैंड की खिलाड़ी हैं। सर्वाधिक जो रन बनाए वो बनाए लॉरा वोल्वार्ड्स ने 223 रन और ये दक्षिण अफ्रीका की प्लेयर हैं। सर्वाधिक विकेट लिए अमेलिया केर ने, इन्होंने 15 विकेट लिए और ये न्यूजीलैंड की प्लेयर हैं। पहला संस्करण 2009 में खेला गया था और इसमें विजेता टीम रही थी इंग्लैंड और सबसे सफल टीम है इसमें ऑस्ट्रेलिया। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना 15 जून 1919 को हुई थी। मुख्यालय इसका दुबई संयुक्त अरब अमीरात में है। चेयरमैन हैं ग्रेग बार्कले, आईसीसी के चेयरमैन हैं जय शाह और सीईओ हैं जियोफ अलार्डिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले स्वसंचालित इंडोर वायु गुणवत्ता मॉनिटर पवन चित्र का अनावरण कहाँ किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए तिरुवनंतपुरम एयरपोर्ट पर। केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर भारत की पहली हवाई अड्डा आधारित स्वसंचालित आंतरिक वायु गुणवत्ता निगरानी सुविधा पवन चित्र का अनावरण किया है। इसका विकास सीएसआईआर राष्ट्रीय अंतर्वर्षीय विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा किया गया है। यह स्वदेशी इंडोर और सौर कोशिकाओं द्वारा संचालित एक ऑफ ग्रिड स्वसंचालित इंडोर वायु गुणवत्ता मॉनिटर है। इसे स्थानीय सामग्रियों से तैयार किया गया है और इसका उद्देश्य प्रकाश संश्लेषण की प्राकृतिक प्रक्रिया की नकल करना है। कर्नाटक के सभी एसटी आवासीय विश्वविद्यालयों एवं रायचूर विश्वविद्यालय का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी महर्षि वाल्मीकि। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने घोषणा की है कि राज्य के सभी अनुसूचित जनजाति आवासीय विश्व आवासीय विद्यालयों और रायचूर विश्वविद्यालय का नाम महर्षि वाल्मीकि पर रखा जाएगा। उन्होंने वाल्मीकि जयंती 17 अक्टूबर 2024 पर आयोजित एक कार्यक्रम में इस चीज़ की घोषणा की है। और सिद्धारमैया ने कहा, सभी अनुसूचित जनजाति आवासीय विश्वविद्यालय और रायचूर विश्वविद्यालय का नाम महर्षि वाल्मीकि पर रखा जाएगा। मेरी इच्छा है कि दृढ़ता के माध्यम से उपलब्धि के शिखर पर पहुंचने वाले वाल्मीकि का नाम और जीवन अमर रहे। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। मुख्यमंत्री हैं सिद्धारमैया और राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत।
वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2024 में अत्यंत गरीबों की संख्या के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर है? सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक के द्वारा जारी आंकड़ों में बताया गया है कि पूरी दुनिया में भारत में सबसे अधिक गरीब लोग रहते हैं। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक रिपोर्ट दो संगठनों द्वारा संयुक्त रूप से प्रकाशित की गई है। यह संगठन संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और ऑक्सफोर्ड गरीबी और मानव विकास पहल। रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में 1.1 बिलियन से ज़्यादा लोग घोर गरीबी में जी रहे हैं, जिसमें भारत में सबसे ज़्यादा गरीब लोग हैं। बात करें हम शीर्ष पाँच गरीब देशों की, पहले स्थान पर भारत है, अगले स्थान पर पाकिस-, पाकिस्तान, अगले स्थान पर इथियोपिया और नाइजीरिया है और दूसरा है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। सुप्रीम कोर्ट में स्थापित न्याय की देवी की नई मूर्ति बनाने वाले शिल्पकार कौन हैं? सही आंसर है option B Vinod Goswami. Supreme court में स्थापित न्याय की देवी की नई मूर्ति को जाने माने शिल्पकार विनोद गोस्वामी ने बनाया है। विनोद गोस्वामी ने बताया कि नवंबर 2022 में पहली बार सुप्रीम कोर्ट से मेरे पास प्रतिमा को बनाने का कॉल आया था, जिसके बाद चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ के मार्गदर्शन और दिशा निर्देश के मुताबिक ही नई मूर्ति तैयार की गई है। इस मूर्ति की आंखों से पट्टी हटा दी गई है और मूर्ति के हाथ में तलवार की जगह संविधान की किताब दी गई है। इस मूर्ति का उद्देश्य यह संदेश देना है कि देश में कानून अंधा नहीं है। 2024 के पैट्रिक जे मैकगवर्न पुरस्कारों के तहत किस भारतीय को क्रांतिकारी योगदान के लिए इंडिया लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया है? सही आंसर है option B Narayan Murthy. Chiratae Ventures, जो कि एक प्रमुख भारतीय वेंचर कैपिटल फंड है, उसने 2024 के पैट्रिक जे मैकगवर्न पुरस्कारों के तहत तीन प्रभावशाली नेताओं को सम्मानित किया है। इंफोसिस लिमिटेड के संस्थापक नारायण मूर्ति को इंडिया लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। एडोब के अध्यक्ष और सीईओ शांतनु नारायण ने ग्लोबल लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड जीता है। पोस्टमैन के सीईओ और संस्थापक अभिनव अस्थाना को असाधारण उद्यमशीलता उपलब्धि पुरस्कार मिला है। यह पुरस्कार चिराटे के पहले फंड के प्रमुख निवेशक और इंटरनेशनल डेटा ग्रुप के संस्थापक पैट्रिक जे मैकगवर्न की स्मृति में दिया जाता है। पुरस्कार की स्थापना 2016 में की गई थी और पैट्रिक जे मैकगवर्न पुरस्कार उन नेताओं को प्रभाव का जश्न मनाता है जिन्होंने तकनीक और उद्यमशीलता में महत्वपूर्ण योगदान दिया है।
केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने किन दो राज्यों के बीच शेतकरी समृद्धि किसान स्पेशल रेल की शुरुआत की? सही आंसर है ऑप्शन ए महाराष्ट्र और बिहार। केंद्रीय रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव ने शेतकरी समृद्धि विशेष किसान रेलगाड़ी का शुभारंभ किया है। यह रेलगाड़ी महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक चलेगी और इसका उद्देश्य महाराष्ट्र के किसानों की उपज को तेजी से देश के अन्य राज्यों तक पहुंचाना है, जिसमें किसानों को अपनी उपज को सही समय पर और सही दाम पर बेचने को अवसर मिलेगा। किसान मात्र चार प्रति किलो की दर से अपनी उपज को देवलाली और नासिक जैसे इलाकों से बिहार तक भेज सकेंगे। देवलाली से दानापुर तक की 1515 किलोमीटर लंबी दूरी पर भाड़ा प्रति किलोमीटर प्रति किलोग्राम मात्र 28 पैसे भी कम होगा। किस राज्य में मिशन वसुंधरा 3.0 को लॉन्च किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए असम राज्य में। असम के मुख्यमंत्री हेमंत विश्वा शर्मा ने गुवाहाटी में मिशन वसुंधरा 3.0 लॉन्च किया है और इसका उद्देश्य स्वदेशी लोगों को भूमि अधिकार प्रदान करना है। इसके तहत राज्य के लोगों के लाभ के लिए भूमि संबंधी विभिन्न सेवाओं का डिजिटलीकरण और मानचित्र प्रकाशित करने के लिए भी कदम उठाए जाएंगे। असम सरकार ने साल 2021 में मिशन वसुंधरा की शुरुआत की थी, जिसमें स्वदेशी समुदायों को भूमि अधिकार देने का फैसला किया गया था, जो आज़ादी के 75 साल बाद उठाया गया पहला कदम था। असम की राजधानी दिसपुर है। मुख्यमंत्री हेमंत विश्व शर्मा और राज्यपाल हैं लक्ष्मण आचार्य। हाल ही में इंडोनेशिया के आठवें राष्ट्रपति कौन बने हैं? सही आंसर है option A Prabowo Subianto. Prabowo Subianto Indonesia के आठवें राष्ट्रपति बने हैं। इन्होंने जोको विडोडो का स्थान लिया है, जिनका दो बार का 10 साल का कार्यकाल समाप्त हो गया है। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है और एक व्यक्ति केवल दो कार्यकाल के लिए ही राष्ट्रपति रह सकता है। इंडोनेशिया के उपराष्ट्रपति हैं जिब्रान राकाबुमिंग राका। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है। मुद्रा है इंडोनेशियाई रुपया। राष्ट्रपति हैं प्रबोवो सुबियांतो। भारतीय वाणिज्य मंडल यानी आईसीसी के अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए अभ्युदय जिंदल। भारतीय वाणिज्य मंडल आईसीसी ने अभ्युदय जिंदल को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। यह घोषणा नई दिल्ली में आयोजित भारतीय वाणिज्य मंडल की वार्षिक पूर्ण सत्र के दौरान की गई है, जहां वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। भारतीय वाणिज्य मंडल यह एक प्रमुख राष्ट्रीय व्यापार संघ है। स्थापना 1925 में हुई थी और मुख्यालय कोलकाता में है।
भारत और किस देश ने द्विपक्षीय नौसेना का अभ्यास नसीम अल बहर का आयोजन किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी ओमान। भारतीय नौसेना और ओमान की रॉयल नौसेना का समुद्री अभ्यास 13 से 18 अक्टूबर 2024 तक गोवा के तट पर royal navy of Oman पोत अल सीप के साथ आयोजित किया गया। यह अभ्यास दो चरणों में किया गया था। पहला चरण 13 से 15 अक्टूबर तक बंदरगाह चरण, उसके बाद दूसरा चरण 16 से 18 अक्टूबर 2024 को समुद्री चरण था। और इस अभ्यास में आईएनएस त्रिकंद और डोनियर समुद्री गश्ती विमान ने भाग लिया। ओमान की राजधानी है मस्कट, मुद्रा है ओमानी रियाल और सुल्तान है हैथम बिन तारिक अल सईद। कटे बिहू महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी असम। कटे बिहू या कोंगाली बिहू असमिया कैलेंडर के मुताबिक काटी महीने के पहले दिन मनाया जाता है और यह त्यौहार अक्टूबर के मध्य में आता है। काटी बिहू को कोंगाली बिहू भी कहा जाता है और यह त्यौहार धान के पौधे के स्थान परिवर्तन के समय मनाया जाता है और यह असम में बुआई के मौसम की शुरुआत का प्रतीक है। बात करें अब स्टैटिक जीके की, तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वेतन भारत के संविधान की किस अनुसूची में उल्लिखित प्रावधानों के अनुसार निर्धारित किया जाता है? दूसरी अनुसूची में। अलकनंदा और धौली गंगा नदी का उद्गम स्थल क्या है? विष्णु प्रयाग। भारत में आर्थिक सुधारों की प्रक्रिया किस पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी? आठवीं अनुसूची में, आठवीं पंचवर्षीय योजना में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नए राज्यों के गठन तथा मौजूदा राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन से संबंधित है? अनुच्छेद 3। प्राचीन भारत में महाजनपद के शासकों ने उत्पादित फसल के कितनी दर से फसलों पर कर वसूल किया था? वन बाई छः भाग। भरहुत स्तूप जो जातक कथाओं और कहानियों को चित्रित करता है, किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में। चावल की खेती के लिए किस प्रकार के मौसम की आवश्यकता होती है? उच्च तापमान, उच्च वर्षा और उच्च आर्द्रता। नगरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सही आंसर है कर्नाटक में। कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में भारत के इक्यावन में मुख्य न्यायाधीश कौन बनेंगे? तो सही आंसर था इसका ऑप्शन सी न्यायमूर्ति संजीव खन्ना। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का खिताब किसने जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।